हेलो एवरिवन तो आज हम लोग मॉडल पेपर 5 को डिसक्स करने वाले है जिसकी आंसर की के रिफ्रेंस से मैंने आपको बताया था कि इसकी जो आंसर की है बुकलेट में प्रथम राज्यपाल रहा है बहुत बेसिक हो बहुत इजी कोश्चन ज्यादा दिमाग किसी नहीं लगाया होगा पहला अप्शन था हरी विनायक पार्टस कर तो यह तो लीडर ऑफ ओपशिया नहीं रहे पहले केसी रेड़ी पहले नहीं थे हमारा आंसर जाता है पट्टाभ इंडियन नेशनल कॉंग्रेस के प्रेसिडेंट भी रहे है 1948 से 1949 तग इंडियन नेशनल कॉंग्रेस के एज़ा चेर्में काम किया एज़ा प्रेसिडेंट काम किया है इसके अलाब हम देखेंगे कि मद्विदेश के पहले गवर्नर तो बने ही लेकिन इन्होंने कुछ जचंदी एंड गांधीजम और इंकी एक और बुक है हिस्टरी ऑफ कंग्रेस तो इंकी तीन किताब है को कॉनसी है हीस्टृू ऑफ और गांग्रेस तो या इन्की आपको तीन किताबों के तौर पे आपको यहां दिखेगा तो यह तने फैक्स है आपको पत्टा भी सितर हम नेक्स कोश्चन जो जा रहा है, मद्य विदान सभा के पहले आम चुनाओ 1957 में हुए थे, इसमें कितनी महिलाए चुनाओ जीत कर पहुची थी, तो ऐसा बताते हैं कि उस तेम पे 35 या 36 जो महिलाए उनने इसमें पाटिस्पेट किया था, कंटेस्ट किया था, जिसमें से जो स सःil में होता है, से क्रिटरिय जाचे या जा रहता जो हासे मद्य विदेश सरकार है और जिसको भृपाल नामें किस नामसे मद्य यू कहते है कि उसको नर्मदा भावन के नाम से से Hert इसको बीसने डिजाइन किया चाल्स कूरिया ने, तो इसको भी किस ने डिजाइन किया था, चार्ल चूरिया ने, तो इसको पुनरगठन आयोग ने मद्यविदेश की राजधानी हिदू किस जीले का चुनाओ किया था राज्य पुनरगठन आयोग मतलब वो बात कर रहा है किसकी फजल अली कमिशन की बात कर रहा है किसकी बात कर रहा है फजल अली कमिशन की और यह जो फजल अली कमिशन था मैंने चाहिए लेकिन मदवेदी की रादधानी बाद में किसको बनाया गया भोपाल को बनाया गया जगर हम जबलपूर की बात करते तो जबलपूर को हम लोग कुछ नामों से जानते हैं जैसे जबलपूर को त्रिपूरी के नाम से भी जाना जाता है जबलपूर को संसकार धानी के नाम से भी जाना जाता है जबलपूर को संसकार धानी किस ने कहा तो जबलपूर को संसकार धानी जो है आचार ये विनोबा भावे ने कहा था किस ने कहा था आचार विनोबा भावे ने जबलपूर को संसकार धानी के नाम से भी कहा था तो फोर्थ का आंसर भी अपने पास न सेट अप किया था तो मद्यविदेश के सतना में जो पहली सिमेंट इंडस्ट्री दिखाई देती है उसको किस कंपनी सेट अप किया था तो उसको एसी सी असोसी एट सिमेंट कंपनी इसने सेट अप किया था तो इसको भी याद रखेगा कि सतना इससे सिमेंट कार खाना किसके दोरा ACC के दोरा Setsup किया गया था मद्यविदेश है मुर्गनेनी मुर्गनेनी क्या है, मुर्गनेनी इक कपडो का Emporium है, मुर्गनेनी Emporium जो मद्यविदेश के अलावा आपको अदर आपको कलकता वगेरा में भी दिखाई देता है और ये कौन run करता है तो मद्यविदेश इंडस्टिल डेवलब्मेंट कॉर्परेशन नहीं करता राज जी उद्योग निगम नहीं करता इसको जो run करता है मद्यविदेश लगू उद्योग निगम जो कब सेट अप किया गया था 1961 में सेट अप किया गया था जिसका headquarter आपको म मद्यविदेश में दिखाई देगा next question जो है leather complex मद्यविदेश में कहां पर है देवास इंदौर जबलपूर भोपाल पहले हमने देख लिए कि चारो option क्या है अब हमारे को दिमाग में आया कि मद्यविदेश के देवास में situated है वही से अगर वह आपसे पूछेगा की MP में agro complex MP में कहां पर है तो agro complex मद्यविदेश का कहां पर दिखाई देता है agro complex मद्यविदेश का चिंदवारा में situated है वहीं से आप से वह एक और question पूछे मध्यविदेश में stainless steel complex कहां पर है मध्यविदेश में stainless steel complex कहां पर है यह भी आपको मध्यविदेश के छिंदवाडा में दिखाई देगा यह सागर डिस्टिक में दिखाई देने तो इसका असर आगया की leather complex का अधर आयवास मैं कोश्यां तरफ चल रहा है थैंक्स mom अभियान का संबंद किससे है thynks mom campaign किससे associated है थैंक्स mom campaign को basically madhavidash के forest department ने 2020 में चालू किया था अब forest department ने चालू किया था तर भू किसके related है वो वरक्षार ओपंड से mom मतलब क्या अर्थ की बात कर रहे है, अर्थ को thanks कह रहे है, तो thanks mom campaign जो है tree plantation से associated है, 2020 में start हुआ था, किस से related है तो tree plantation से associated है मद्वेदेश माल नूट्रीशन के लिए लालीमा scheme जो चलती है, इसके अलावा project शक्तिमान चलता है, इसके अलावा mangalah दिवा से हुचना चलती है, तो अलावलावा scheme चलती है, फिर next question तरब जा रहे है किस जंजाथी की लोग उड़त की दाल क्या हो गया लोहा, लोहे का कलर होता है शांरंग और शांरंग रोहे की पूझा कौन करते हैं, लोहे की पूझा करती है अगरिया ट्राइब कुनसी ट्राइब अगरिया ट्राइब जब अपने देवता है उनके देवता कौन है अगरिया ट्राइब के देवता का नाम है लोहा सुर तो अगरिया ट्राइब जब भी लोहा सुर की पूजा करते है तो लोहा सुर की पूजा करते टाइम उनको उड़त की दाल चड़ाते है तो यह भी याद रखेगा कि जो अगर यह है और अगर यह किसकी सबकास्ट है तो अगर यह आपको दिखेगी अगर यह गोंडों की सबकास्ट आपको दिखाई देगी तो आपके जो अगर यह है यह आरन इसमेल्टिंग का काम करते है गोंडों की सबकास जो उड़त की दाल चढ़ाते हैं इसको लोहा सुर्गो फार्म टू फॉर्क मद्विदेश किस नीती का दश्टिकोन है एक थीम है फार्म से फॉर्क तक यह किस अप्रोच की है होटी कल्चर से है क्या नहीं फिशरी लग रहा है देखेंगे और गेनिक एगरी कल्चर पॉलिस जैसे कि आपसे उसने कोशन पूछा मद्विदेश सिल्क डायरेक्टोरेट अगर उसने आपसे क्या कोशन पूछा उसने आपसे कोशन पूछा मद्विदेश सिल्क डायरेक्टोरेट कब बना तो मद्विदेश सिल्क डायरेक्टोरेट बना था 1984 हेड़कॉर्टर उसका भो यहां पर आपको कीस प्रकार का मौनसुन क्लाइमिट विलेगा तो सथ्पुडामाउंटे रिंजेज में आपको 100 cm की ऊपर रेनफॉल दिखाई मदवीदेश में पंचमडी का जो average ànfall है वो कितना है 199 cm पंचमडी का जो average addfall है और अगर आप MP के averagenafall के बात करें तो MP का average unfold 112 cm है मदवीदेश का जो सबसे सूखा जीला है मदवीदेश का जो सबसे dry district है वो कौन सा है भिंड जी ले को मद्विदेश का सबसे सूखा जीला कहेंगे मद्विदेश का सबसे लंबा राश्टी राज जिमार के कोंसा है सबसे लंबा राश्टी राज मतलब नैशनल हाईवे वो भी ऐसा लॉंगेस्ट अब जब लॉंगेस्ट की बात करते हैं NH3 पहले था, NH44 नहीं, NH42 नहीं है, इसका आंसर चला गया, NH46 जो कहां से कहां जाता है, जो गौलियर से जाता है, आपके बैतूल तक जो कहां जाता है, जो 640 किलोमेटर के आसपास जिसमें आपकी टोक्टर लेंग तीखाई दिती है, और भोपाल नर्मदापुरम के रास्ते बैतूल को ठच करता है, तो मद्विदेश का सबसे लंबा नैशनल हाईवे, NH46, संजे डुबरी नैशनल पाक किस जीले में स्ती थे, संजे डुबरी, साल 2000 से पहले तक संजे डुबरी मद्विदेश का सबसे बड़ा नैशनल पाक हुआ करता था, और ये जो संजे डुबर संजे डुबरी नैशनल पाक में पढ़ता है, तो मद्विदेश के सीधी डिस्टिक में आपको इदिखाई देगा, तो इसको भी थोड़ा सा याद रखेगा, संजे डुबरी नैशनल पाक मद्विदेश का कौन सा डिस्टिक सीधी, इसके अलावा आप जाओगे, नेक्स क मद्विदेश की सबसे छोटी सबसे छोटी wildlife century कौन सी है, राला मंडल wildlife century है, मद्विदेश ले फॉक्स conservation center कहां setup किया जा रहा है, तो मद्विदेश लो whole को बचाने के लिए जो center है, राला मंडल में setup किया रहा 승ीने, कि मद्यविदेश के किस जिले में शामगड सुवासरा सिचाई स्कीम ऐसा question बनता है याद है तो बनेगा नहीं तो कोई logic निलगा सकते बस किसी को शामगड याद रहे कि शामगड मद्यविदेश के कौन से जिले में देखेगा धर्म राजेश्वर का मेला कहा लगता है तो धर्म राजेश्वर मेला भी मद्यविदेश के मंसौर डिस्ट्रिक में लगता है कौन सा मेला धर्म राजेश्वर का मेला मद्यविदेश के मंसौर डिस्ट्रिक में आपको देखेगा उसके अलेव आपको देखेगा मंसवर डिस्टिक कौन सी रिवर के बैंक्स पे तो मंसवर डिस्टिक शिवना रिवर के बैंक्स पे next question चले गए मद्यविदेश ये गौँ सेवा आयोग की स्थापना की श्वर्स की गई थी 2002, 1995, 2004 और 1996 तो मद्यविदेश में जो गौँ सेवा आयोग है जो कमिशन है इसमें आपको लेटेस्ट वाला येर नहीं देखा तो पुराने येर की बात करेंगे 1995 में मद्यविदेश ये गौँ सेवा आयोग की स्थापना की गई थी आगे चलते हैं और यहीं से एक और फैक्ट अगर बताऊं कि मद्यविदेश में जो पहली काउ सेंचुरी बनी मद्यविदेश में जो पहली काउ सेंचुरी बनी उसका नाम क्या था उसका नाम था आपका आगर मालवा में कुनसी आगर मालवा में वो cow century situated है और आगर मालवा भी कहां आगर मालवा में अगर आप देखोगे तो सुसनेर तहसील पड़ती है सुसनेर तहसील गाओं का नाम है Salaria village की सुसनेर तहसील district आगर मालवा में मद्यविदेश की पहली cow century भी आपको दिखाई येती है और मद्यविदेश की जो second cow century बनने वाली है मद्यविदेश की जो second cow century प्रपोस है वो MP के रिवा डिस्ट्रिक में प्रपोस है next question की तरफ चल रहा है मद्धविदेश में भारत के एकूल-भागोलिक छेतर का कितना प्रिश्रिता हिस्सा आएगा what percentage of the total geographical area of India does मद्दविदेश have भारत के total भूभाग का मद्धविदेश में total कितना area cover करता है तो वो जो हमको दिखाई दिता है वो है 9.38% के आसपास कितना है 9.38% तो इसका अंसर सी चले आएगा ये कुछ ऐसे question होते है कि आपको बन रहा है तो बनेगा और अगर आप देखोगे कि मद्विदेश की जो rank है area wise second largest state है इंडिया का कैसा second largest state है और जो first state है इंडिया का वो आपका कौन सा है वो है आपका राजिस्थान area wise सबसे बड़ा जो state आपको दिखाई देता है next question तो चल रहे है निवन में से किस छेतर में औसत वर्षा 75 से 100 cm तक होती है मालवा का पठार बगेल खंड का पठार नर्मदा सोन घाटी देखो इन में तो बहुत ज़्यादा होती है इन में तो 100 cm के उपर जाता है rainfall इन दोनों का आंसर ये हो सकता है और दोनों ही आंसर इसमें सही साबित हो रहा है option के according तो दोनों में 75 से 100 की बीच में होती है मालवा में लेकिन कभी कभी 100 cm की उपर भी चला जाता है और ये बुंदेल खंड कभी 75 की नीचे भी चला आता है तो यहां तो फसा हुआ काम है लेकिन अगर option के according देखे तो इस cancer ये और भी दोनों आ सकता है लेकिन हम लोग इसका answer ए लगा सकते है ठीक तो याद रखेगा तो यहां से 75 के बीच में हम लोग बता सकते है बुंदेल खंड का बठार और इस cancer अब B भी लगा सकते है इस cancer बोथ हो जाएगा ठीक चली आगे चलते है फिर जैसे यहां से ये कुछ offline batches की जानकरी की 4 December से एक नाया pre-plus mains का offline batch चालू हो रहा है offline center भावरकुआ से तो अगर जिसको join करना है तो join कर सकता है किस नदी का प्राचिन नाम करणावती है करणावती किस नदी को कहा जाता था तो करणावती मद्विदेश में केंड रिवर को करणावती के नाम से भी कहा जाता था और इसी केन रीवर को कई लोग शुक्ती मती के नाम से भी कहते थे किस नाम से कहते थे शुक्ती मती के नाम से कहते थे यही केन रीवर जो है बेसिकली किसकी ट्रिब्यूटरी है केन रीवर जो है यमना रीवर की ट्रिब्यूटरी है इसी केन दीवर के बारे में एक और फैक्ट की केन दीवर कौन से नेशनल पार्क से ट्रेवल करती है तो केन दीवर जो है आपके पन्ना नेशनल पार्क से ट्रेवल करती है फिर एक और fact यहां से आता है कि केन घडियाल वाइड लाइफ सेंचुरी मद्यविदेश में कहां पर है तो केन घडियाल वाइड लाइफ सेंचुरी मद्यविदेश के पन्ना चतरपूर डिस्टिक में आपको दिखाई दिती है इसी केन नदी के बारे में एक और फैक्ट है कि मद्यविदेश में सजर का पत्थर कहा मिलता है मद्यविदेश में कौन सा पत्थर शजर का पत्थर कहा मिलता है तो वो भी केन नदी मिलता है तो इसका correct answer क्या चला गया इसका correct answer C चला गया नेस्ट है मद्यविदेश उस पादी चिन्नौर किस फसल की किसम है चिन्नौर क्या है तो चिन्नौर बेसिकली क्या है चिन्नौर अभी बहुत ज्यादा न्यूज में था क्योंकि चिन्नौर जो है क्या है चावल है यह आपके बास्मती राइस का एक टाइप है कैसे राइस का बास्मती राइस का एक टाइप है जो मद्यविदेश के कौन से जीले में सबस्यादा प्रोडक्शन होता है इसका मद्यविदेश के बालागाट डिस्ट्रिक में और Shivnani district में सबसे आर प्रोड़क्शन होता है तो Alejandra चीला इसके लेगी आना आता है इसके आलावा आपसे कभी पूछे कि काली मूच क्या है काली मूच क्या है तो काली मूझ भी जो है वो राइस की वेराइटी है अगर आपसे पूछे कि मद्य विदेश में शर्बती क्या है तो मद्य विदेश में जो शर्बती है वो किस की वेराइटी है शर्बती जो है वीट की वेराइटी आपको MP में दिखती है ने इस कोशन जो है राजा भोज के किस कवी ने तिलक मंजरी गरंथ की रशना की महीपाल तो कुंके कोट में नहीं दिख रहा है भाशकर भट्र नहीं की दामोदर मिश्रा उंक्या नहीं बैठा करते थे आंसर जाएगा इसका क्या धनपाल किस ने की है धनपाल और अगर आपसे एक और फैक्ट पूछे कि एक बुक है जिसका नाम है भोज प्रबंद एक बुक है जिसका नाम क्या है भोज प्रबंद तो भोज प्रबंद किस ने लिखी है तो भोज प्रबंद लिखी है किसने बलाल ने लिखा हुआ है भोज प्रबंद इसके अलावा अगर आप देखोगे तो एक और फैक्ट आपको यहां से दिखाई दता है कि एक और बैठा गरते थे इंक्या पद्मगुप्त परमार डैनिस्ती के एक और स्कॉलर है पद्मगुप्त इन्होंने कौन सी बुक लिखी है तो इन्होंने लिखी है ना वो शशांक चरित्र नामक किताब जो है वो किस ने लिखी है पद्मगुप्त ने लिखी है और तीसरी बात यहां से अगर देखोगे तो एक और है धनन जय एक और है धनन जय तो धनन जय ने कौन सी किताब लिखी है तो धनन जय ने किताब लिखी है जिसका नाम है दश रूपकम जिसका नाम क्या है दश रूपकम तो दश रूपकम जे जो किताब है किस ने लिखी है तो धनन जय के समय पे लिखी गई है या धनन ने लिखी है यह सब पर्माय डाइनिस्टी के सामें दिखेगा उसके अलाव आप राजा भोज को देखोगे तो राजा भोज ने भी कुछ किताबे लिखी है जिसमें श्रिंगार मंजरी राजा मारतंड विद्या विनोध युक्ति कल्पतरू है न यह सारी जो किताबे राज भुज के ध्वरा लिखी गए तो इसका करेक्ट आंसर किया चले आएगा इसका करेकंट अंचर धनपाल चले आएगा फिर नेक्स है मध्यविदेष में सेटेख गो लिंदरश की नित्त यृति है नमिक सत्याग्रा टाब चालू ऑलाउदिंखा कि से Associate पैसे अवाधिय यारीdade संबंदित है अलाउदिंखा जिनके बच्पन का नाम क्या था क्या देखते हैं फो दिखाई देगा आलम ऐसा बताते हैं कि इंका जो तेंक बत्स हो थे इंकरना था उर्ट ही त्रीपुरा एक स्पास बंगन में इंकर इंक Sahaja शरोति के बारे ग्राइब दिंखा है यह क्या बजाते तो उस्ताद अलाउद दिंखा बहुत फेमस सरोध प्लेयर है उस्ताद अलाउद दिंखा क्या है सरोध प्लेयर है तो 24 का आंसर क्या चला गया बी चला गया सब्jective चला गया मालवा में तूरीज़र का अच्छा करने के लिए मालिस इनडूर उजेय्जेविघर ईजर्अ और तेन जगे पर मालवा उस्ताद इन उसलों होता है और इन डूर उस्ताद इन तो इन दूर तो इन तीन गार मार्वामा उसलों जो है 1991 में मालवा उस्वा स्थार्ट हुआ था तो ये भी याद रुखिया किस वर सरफतं माल्वा उसवा का यह जग किया गया तो 1991 में सरफत फितम इसका यह जग किया गया रीजनत्र जो कैसा है एक women centric folk dance है यह कैसा है इसको women centric या महिलाए इसको mainly perform करती है, ये मद्विदेश में आपको بالागाट, मंडला, डिंडोरी के असपा से dance दिखाई देगा, और इस छेतर में आपको कौन सा tribal group दिखाई देता है, इस छेतर में आपको बैगा tribal group दिखता है, तो इसका answer किया चला गया, इसका answer चला गया, बैगा tribal group, बैगा tribal group इ तो एकोची यहां से समझ में आ गई नेक्स्ट जो है निम्नकत्नों में से संगत कत्नों का चैन कीजिए रंग कर्मी नरहरी पटेल का जन्मर अतलाम में हुआ था बिल्कुल सही नरहरी पटेल ने इंदोर में नाट्य भारती की स्थापना की गलत है दैनिक नई दुनिया प्र निम्लेखिन में से किसे चित्रकला की राध्धानी कहा जाता है उदाइगिरी की गुफा अमद्यविदेश में कौन से डिस्ट्रिक में MP में विदीशा डिस्ट्रिक में आपको उदाइगिरी की गुफा दिखती है जो कौन से डाइनस्टी से असोसियेटेड है जो कौन से गुफा कहते है इसको उदाइगीरी की गुफा कहते है बाग की गुफा बाग की गुफा को क्या कहा जाता है अजन्ता ओफ MP के नाम से कहा जाता है किसी बाग की गुफा को और फिर आप कहाता है भीमबेट का रॉक शेल्टर इसका करेक्ट आंसर यही है भीमबेट का रॉक शेल्टर को मद्यविदेश में चित्रकला की राध्धानी कहा जाता है और इसी भीमबेट का रॉक शेल्टर को 2003 में यूनेस को वर्ड हेटेस साइड डिकलेर किया था यूनेस को वर्ड हेटेस साइड यह भीमबेट का रॉक शेल्टर मद्यविदेश के कौन से डिस्ट्रिक में है तो मद्यविदेश के रायसें डिस्ट्रिक में आपको दिखाई दे जिसको डिस्कवर किया था डॉक्टर वाक इसको किस ने बनवाया था जिसको आशा अहीर ने बनवाया था यह जो असीरगड का किला है मद्यविदेश के कौन से डिस्टिक में सिचुएटेड है मद्यविदेश के बुर्हानपूर डिस्टिक में सिचुएटेड है और एक और चीज है कि इसी किले को क्या कहा जाता है की टू डेककन या दक्खन की चाबी की टू डेककन के नाम से कहा जाता है या तो इसको कहा जाता है दक्खन का प्रवेश दौर गेटवे ओफ डेककन के नाम से भी इसको कहते हैं तो यह आपका क्या निकल के आया असीरगड़ फोट फिर एको नेक्स यहां से आ रहे तो अगला खुश्चन क्या निकल के आया निवन में से कौन सा मंदीर वास्तुकला में मदुरही के प्रसिद्ध मिनाक्षी मंदीर से मिलता हुआ जो मंदीर है व वाला जिसको युराजदेवी ने बन से बना था जिसको कल्चुरी रूलर तो उनके उनके शामय से और निकल के आ गया नेक्सक्रो कोश्चन है जल बिहारी का मेला मद्विदेश में कहा है उजीत होता है देखो जल बिहारी का मेला क्या ओर्चा में होता है ओर्चा में तो राम राजा सरकार सागर सागर में क्या होता है तो सागर में भी नहीं होता है सागर में तो नहीं दिखाई दे रहा चातरफूर में होता है तो बिल जाल विहारी का मेला आपको दिखाई देगा इन दौर में हुए प्रवासी भारतीय संवेलन 2023 के मुक्यति थी कौन थे तो जैसे कि हमने बात की थी कि पहला प्रवासी भारतीय संवेलन था वो कब हुआ था 2003 में और और कब होता है यह जनवरी 9 जनवरी को basically इसको celebrate किया था ले तो यह जो A और B है दोनों इसमें जो आप देखोगे यह दोनों इसका आंसर जाएगा A और B दोनों इसका आंसर जाएगा चंडरी का प्रशा संतोकी और मुहम्मद इर्फान अली तो यह दोनों जो थे हमारे चीफ गैस थे तो इसको भी याद रखेगा चलिए एक तो सूर पहल सेर में राश्ति खाद उससो दोजा तेईस का आयोजंग किया गया था फिर जो है स्वक्ष सूजल सक्ति सम्मान बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है मद्विदेश में तीन महलाओ को इस बार मिला है यह सुख्ष सूजल सक्ति सम्मान कि इतनी तीन महलाओ को जिसमें एक नाम यहाँ है अनिता चौधरी किसको मिला है अनिता चौधरी लहरी बाई जिसको मिलेट वुमेन के नाम से भी कहते है लहरी बाई क्या है लहरी बाई को हम लोग मिलेट वुमेन के नाम से भी कहते है उसके अलाव आप देखोगे कि यहीं पर आपको एको नाम दिखेगा बट्टो भाई बट्टो भाई किस से है जो डॉल क्राफ्ट से या गुडिया शिल्प से associated है तो वो आपकी कौन सी है बट्टो भाई है अनीता चोधरी जिनको आमने देखा सुख्छे सुजल सकती सम्मान और तीजन भाई तीजन भाई किस से सब्सक्राइब मंदीर भी दिखाई देगा बड़े बाबा टेमपल तो कभी आप से पूछ आई कि बड़े बाबा टेंपल मद्विडेश में पर है तो बड़े बाबा टेमपल मद्विडेश के ख़हां खोला जा रहा है मद्यविदेश का पहला इस्कूबा ड्राविंग स्कूल जो है ऑम कारिशवर में खोला जा राय ऑम कारिश मद्यविदेश के कौनसे क्हं डिष्टी झाल का çू म मेगावाट का तो छिएसो मेगावाट का यहां पर सोलार फ्लोटिंग प्लाइवडी बनने आला है इसी होंकारेशमन के आफ देखते हो तो यहां पर आपको कुछ गुफाया देगी जिसमें आपको यहां गूफाया दिखाई देगी जिसमें आपकी काजल कर दोस्तों कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूं बढ़िया होंगे यह आपका पाचवे नंबर का जो पेपर है जिसका डिसकसन चल रहा है वससे पहले मेरे कलीग आपके सामने सवालों पर डिसकसन कर रहे थे मैं सेशन को आगे बढ़ाता हूं और मेरी जुभमेदारी है वो विवस्था यानि के पॉलिटी और साथ में पॉलिटी के साथ में आयोग यानि की कमीशन के सवालों को करवाने के तो देखे भाई आपकी प्रारम्भी परिक्षा दो हजार तेईस जो 17 दिसंबर को आईजित हो रही है इस तैयारी को हम बहुत मजबूत करवाने का प्रयास कर रहे हैं उतकर्स कोसिस कर रहा है कि आप जब एक्जाम से बाहर निकलें तो इसमें उतकर्स का भी बहुत बड़ा योगदान हो और आपको लगे कि संस्थाने हमारे साथ में जस्टिस किया है न्याई किया है इसी गड़ी को मैं आगे बढ़ाता हूं और आगे बढ़ा कर के सबसे पहला शवाल देखता हूं भारत में समविधान सभा के गठन का विचार शर्वपर्थम यानि कि जिस समविधान सभा ने भारती समविधान का निर्मार किया था उस समविधान सभा के निर्मार का जो विचार आया था ये पहली बार विचार जो आया था वो 1934 में 1934 में और ये विचार प्रस्तुत किये थे M.N. Roy ने साथ में ये विचार इसी समय पर जो समय की स्वराज पार्टी थे स्वराज पार्टी ने भी रखा था और ये जो M.N. Roy नाम के व्यक्ति है ये M.N. Roy सहाब दरसल एक व्यक्ति है जो सामवादी विचारक थे कमुनिस्ट विचारक सामवादी विचारक थे और ये जो सामवादी विचारक है ये बात तो M.N. Roy इसका इंसर हो जाएगा मानवेंदरनाथ रॉय अगला सवाल निन्म समितियों में से सही जोड़े का चैन के जिए प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष थे प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे वो थे डॉक्टर अंबेड कर और इस प्रारूप समिति को बनाने के लिए सत्चिदानन सिनहा ने कहा कि प्रारूप समिति बननी चाहिए और 29 अगस्त 1947 को बनी थे और डॉक्टर अम्बेटकर 30 अगस 2047 को इसके अध्यक्ष बने थे प्रांतिय समीति जो रियासतों की समीति थे इसके जो अध्यक्ष थे प्रांतिय नहीं प्रांत प्रांत समीति और प्रांती समीति के कौन थे भई सर्दार पटेल और प्रांत समीति के इसका प्रांती नहीं ह हो गया सही का सही जोड़ा निकालना है मूझा अधिकार उपसमीती राजेंदर परशाद तो अगला सवाफ देखे भई देश में प्रत्यक्ष निर्वाचन की व्यवस्ता यानि कि जो निर्वाचन सुरू हुआ था एलेक्शन सुरू हुआ और निर्वाचन सुरू हुआ था 1892 से 1892 से और कौन सा निर्वाचन था भई आ प्रतेक्ष निर्वाचन और इसके बाद में आगे चल करके 1909 में आ गया था प्रतेक्ष निर्वाचन यानि कि सेपरेट एले में इसमें आया था प्रतेक्ष निर्वाचन ये बात था तो एंसर क्या हो जाएगा प्रतेक्ष निर्वाचन यानि कि 1990 का धिनियम A is the right answer अगला सवाल देखे भई लोक नियोजन में औसर की समानता यानि कि सरकारी नौकरी में सभी को समान असर मिलेंगे यह किस में लिखा हुआ है तो दरसल यह समता का अधिकार है और आर्टिकल नंबर 16 में लिखा हुआ है जिसमें कहा गया है कि मूल वंस धर्म जाति लिंग जन्म इस्थान जन्म इस्थान वंस और निवास के आधार पर लोक नियोजन में भेदभाव नहीं होगा आर्टिकल 15 में 5 प्रकार है और आर्टिकल 16 में 7 प्रकार किस से भेदभाव को मना किया गया है अगला परिक्षा से पहले दीजिये 10 बार परिक्षा है यानि कि उतकर्ष ने तयार की है MPPSC प्रलिम से परिक्षा से पहले दीजिये 10 बार परिक्षा है यह क्वेश्चन बैंक है जिसमें 1000 महत्वपून प्रश्णों को रखा गया है और इन एक हजार अति महत्व पूर्ण प्रशनों को दस OEMR सीट के साथ में रखा गया है और इस बुक के माध्यम से आप अपनी तैयारी को निखार सकते हैं आपके प्रारमभिक परिक्षा के एक्जाम से 170 पेज की किताब सिर्फ 60 रुपए में आपको मिलेगी या तो आप बुक स्टोर पर चले जाएए नजदी की बुक स्टोर पर या तो उतकर्स पर आ जाएए या फिर इससे को स्केन करके जो बुक शाला है और कर सकते हैं ऑनलाइन इस बुक को मगा सकते हैं दस मॉडल पेपर हैं जिनको टार्गेट किया गया है कि 2023 की प्रारमिक परिक्षा से पहले आप अपनी तैयारी को मजबूत कर सकते हैं अगले सवाल पर चलते हैं भई अब आता है कमीशन यानि कि आयोग पर सवाल देख लिजे भई तो आयोग पर पहला सवाल क्या है भई दिनेज गोश्वामी समीति का संबंद किस्से हैं तो दिनेज गोश्वामी समीति का संबंद चकमा समस्या से नहीं भई बैंकों के अगला सवाल क्या हो गया यह अगला सवाल हाँ देश में सरवर्थम राज निर्वाचन आयोका गठन कहां हुआ था तो अविशली कहां हुआ था भई मद्द प्रदेश में एक फरवरी 1974 सवाज इसका क्या किया गया था भई गठन किया गया था यह बात अगला इंसर राष्ट्री अहरत न्यायादीकरण से सदसों की नियूकति किसके द्वारा की जाती है लाश्ठी हरत नियादीकरण जो 2010 में स्थापित हुआ किसके द्वारा की जाती है तो आपको याद रखना है ये नियुक्ति की जाती है भाई उचितम नहाले के परमर्श से केंद्र सरकार द्वारा चैन समितिकी सिफारिस पर किंद्र सरकार द्वारा तो किसके द्वारा भाई चैन समितिकी सिफारिस पर कौन करता है भाई केंद्र सरकार के दोरा इसका क्या किया जाता है भाई गठन किया जाता है राज लोग सेवायोग अपनी वार्षिक प्रतिवेदन किसको देता है तो जो राज लोग सेवायोग है यह अपना प्रतिवेदन किसको देगा भाई इस अपना प्रतिवेदन देगा राज जुपाल को और रा से ही शुरू करना पड़ेगा भारत का नियंत्रक महालेका परिक्षक निनमिलखित में से निनमिलखित में का एक मित्र और मार्ग दर्शक होता है यानि कि यह किसका मार्ग दर्शन करता है तो दर असल 1921 में एक संस्था इस तापित हुई थी उसका नाम था पैक कमेटी लोक लेखा समीति सबसे बड़ी समीति कौन सी है प्राक्षान समीति इसमें बाईस सदस्व होते हैं और इसमें कितने होते हैं यह बात निन्मेलखित में से किस सिद्धानत पर नीती आयोग काम करता है तो जो नीती आयोग काम करता है वो बहुत एक वाद पर सहकारी संगवाद पर इन में से कोई नहीं तो दोनों पर करता है भई बहुत एक वाद पर और सहकारी संगवाद पर ये बात तो इसका एंसर D हो जाएगा इसके बाद में अगला देखे भई next question है और next question में क्या लिखा हुआ है भई राश्टी मानवाधिकार आयोग में कितने ऐसे सदस होने चाहिए जिने मानवाधिकारों से संबंदिस जानकारी हो यानि कि मानवाधिकार से संबंदिस जानकारी रखने वाले व्यक्ति तो कितने होने चाहिए भई तो मानवाधिकार की जानकारी रखने वाले तीन होने चाहिए 2019 से पहले दो थे अब कितने कर दिये गए हैं भई तीन कर दिये गए हैं अगला देखिए। अगला लास्ट क्वेश्चन है भई और लास्ट क्वेश्चन क्या है। महिला एवं महिला एवं बाल विकास मंत्रा ले विकास मंत्रा ले ये बात तो क्या हो जाएगा एंसर बी इस दा राइट एंसर ये आज के हमारी शवाल थे सब्सक्राइब के साथ में और इसके बाद में हम अगले टेस्ट डिसकसन के साथ में फिर से मिलेंगे तब तक मैं नए एकस्पर्ट को बुलाना चाहूंगा मैं आप लोगों से विदा लेता हूं धन्नबाद नमस्कार दोस्तों फिर सभी से आप सभी का स्वागत है उतकरश में पैस नंबर फाइब की हम लगतार बात कर रहे हैं इसमें जोग्रफी के जो कोशन है उम्मीद करता हूं आपको बहुत अच्छे से बने होंगी जोग्रफी के सेक्शन का पहला कोशन जो आपके सामने था बुल्फराम किस का आयश्क है धातू से उठाया हुआ है इंडरिस्ट्री उद्योग से प्रिशन उठाया है बुल्फराम किस का आयश्क है तो बहुत सरल कोशन है यह किस का आयश्क है टंगस्टन का ऐलूमीनियम क्या किस का आयश्क है तो ऐसे प्रिशन आप लगतार हल कर करते रहेगा जिससे आपको और भी बैटर मिलेगा इससे स्रिलेटेड जो भी डेटा है ये आपको इंडिया वर्ल्ड और फिजिकल समझ जित्ते भी स्टैटिक डेटा है MPPSC उतकर्ज चैनल पे आपके पास उपलब्द है आप जाएए वीडियो सेक्शन में और इसको जरूर एक बार टैली करिएगा दूसर प्रिशने दिफू दर्रा कहां पर है तो दिफू दर्रा की उपस्तिती कहां दिखाई देती है तो भाई दिफू दर्रा की उपस्तिती दिखाई देती है अरुनाचल प्रदेश में कहां दिखाई देती है अरुनाचल प्रदेश में ये दर्रा प्रमुक रूप से ये ग्रेट निकोबार समू और सुमात्रा को के बीच में which of the following channel is located between the great निकोबार आइलेंड and सुमात्रा तो the सुमात्रा and the great निकोबार आइलेंड between a very important channel it is known as great channel तो great channel किसके बीच में है तो इंडिया का great निकोबार जो निकोबार समू का भाग है और नीचे सुमात्रा जो इंडोनेशिया का भाग है इसके बीच में स्सित है यहीं पर the India most southern point इंडरा point भी locate करता है नमबर एक को नमबर बी से जोड़ना है इसको टैल कर सुची को set करना है उत्री निदमान, मिडल निदमान, साउथ निदमान ग्रेट निदमान को set करके बताईए तो इसकी उची चोटियां कौन किसकी है which is the highest peak के लिए यह पता है दोस्तों तो बहुत अच्छे से बता पाएंगे तो उत्री निदमान किससे जोड़न की highest peak क्या है saddle peak इट मीज एक आंसर भी है अब एक आभी कहा है के वली यही है इतना सरल हो गया अब देखो मिड अंडबान, तो मिड अंडबान के highest peak क्या है डियो वोली है साउथ अंडबान, साउथ अंडबान की सबसे उची चोटी माउंट कोयोब है जबकि ग्रेट निकोबार की सबसे उची चोटी माउंट थूलियर है जबकि इन सम में भी जो सबसे highest peak है वो 772 मीटर उची ग्रेट निकोबान, साउथ अंडबान पर इस से कौन सी चोटी है सैडल peak है जो अंडबान और निकोबार की भी highest peak है निमनमै से कौन सी नदिया ब्रह्मपुत्र की सहायक नदिया है which of the following rivers are the tributary of ब्रह्मपुत्र बोडी दिहांग, धंसिरी, सुबंसिरी, हुगली और संकोष क्या हुगली इसकी सायक नदिया है नो, संकोष है, सुबंसिरी है, धंसिरी है, दिबांग है अब जब नदी निकलती है, तो कहां से निकलती है, तिबच्चाइना से निकलती है उसके बाद लगातार east towards move करती है फिर नामचबुर्वा के पास से जब u-turn लेती है, तब अलग नाम से जानी जाती है सियांग कहते है, जब भारत में एंटर होती है, तो दिहांग नाम से जानते है जब इसमें दिबांग और लोहित मिल जाती है, तो इसे ब्रह्म पुत्र कहा जाता है पूरी static data की बात, यूटूब वीडियो में की है, इंडियन जोग्रोफी वाले में जरूर वहां से दिखीगा, बट यहां से आंसर है, हुगली, इट मींस हुगली इसकी साहिक नदी नहीं है तो हुगली को छोड़ दें, फोर नंबर ओप्शन को छोड़ दें, तो आंसर हो जाएगा 1, 2, 3, 5, इट मींस C ओप्शन जो है, वो करेक्ट नजर आता है निमने मैं से कौन सा बल पवनों को वेग और दिशा को प्रभावित करता है Which of the following force affect the velocity and direction of wind पवन प्रवा को कौन परिवर्थित कर सकता है, दाप्रवनता, धर्शन बल, कोरियोलिस बल, कौन कौन कर सकता है तो भाई इन में से कौन कौन कर सकता है, तो pressure gradient force definitely करेगा Friction force ये तो करेगा ही, Coriolis force ये भी करेगा It means तीनों condition सही है, आंसर हो जाएगा D, Coriolis या Feral का नियम कहता है कि उत्री गोलार्थ में चलने वाली जो पवने winds हैं, वो चलती है Clockwise और South या दक्षिनी गोलार्थ में सदन हेमिस्वेर में चलने वाली currents होती है Anti-Clockwise दक्षिनी जो गोलार्थ होता इसकी चबबने घड़ी की विपरीद दिशा में चलती हुई नजर आती है अगले question चलते है मरुस्थल की समस्या के लिए C-A-Z-R-I Central Arid Zone Research Institute की स्थापना कहां की गई है तो भाई ये जो मरुस्थल है desert की बात की गई है थार के मरुस्थल जिसे हम Great Indian Desert कहते हैं इसके उपर की गई है और मूल रुप से जो इसकी स्थापना है वो की गई है जोधपूर में ये की गई है 1959 में तो आंसर हो जाएगा A 1959 में जोधपूर में मरुस्थलिये कारकरम या मरुस्थल के विकास को कैसे रुका जाए कैसे उसे सीमित किया जा सकता है इन सभी उद्देशों के लिए इसकी स्थापना की गई है पैट्रोलियम छेतर के सही युगमों का विचार करना है कि पैट्रोलियम रीजन एक तरफ इस्टेट दिया हो एक तरफ रीजन के बारे में दिया हुआ है कौन कहां पर है क्या बोरहुला जो असम में है आपको ये बताने क्या बोरहुला जो छेतर दिखाई देता है क्या ये असम में वास्थित्ता में है तो इसका अंसर हो जाएगा हाँ या नहीं तो बोरहुला कहां पर है क्या असम में है ना ये असम में ना होकर कहां पर है दोस्तों तो ये है नागा लेंड में है तो ये नागा लेंड में दिखाई दिता है निगारू कहां पर है अरुणा चल प्रदेश में है लूने जो छित्र कहा है तो गुजरात में है गुजरात के अलावा यदि इसका आंसर देखे तो दो और तीनों जो हैं ये नर्मदा रिवर के किनारे नजर आते हैं नर्मदा नदी के किनारे पेट्रोलियम के छेत्र हैं जब कि यदि आप तापी नदी के किनारे देखेंगे तो तापी या तापती नदी के किनारी जो पेट्रोलियम छेत्र है इसका नाम है कलोल तो कलोल भी गुज तो Antarctica which is the fifth biggest continent in the world, it is known as the moving continent, the science continent etc. ये सबसे बड़ा दुनिया का सबसे बड़ा थंडा मरुस्थल भी है जो एक cold desert है, शीत मरुस्थल के रूप में दिखता है। दुनिया में सबसे उंचाई परिस्थित राध्धानी कौन सी है ब्राजील की ब्राजीलिया, एक्वाडोर की क्वीटो, कोलंबिया की बागोटा या वैनेजवेला की केरोकस ऐसी कौन सी राध्धानी है जो सबसे उंचाई परिस्थित है तो एक्वाडोर की इन चारों में ए एकवडूर की CAPITAL Quito, दुनिया की सबसे उचाई पर इस्तित राजधानी हैं, इन मेंसे, ठीक है, ध्यान रख रहा हैं, और दुनिया की सबसे उचाई पर इस्तित नौकायन जील कौन सी है, तो जील का नाम है T.T. KAKA, ठीक है, तो لا पास उचाई पर जील भी, ओ लापास जो राजधानी हैं वो दुनिया के सबसे उचछाई परिसित राजधानी है पर यहां पर option में क्वीटो दी है इसलिए क्वीटो option हम लेंगे पर दुनिया के सबसे उचाई परिसित नौकायन जील कौन सी है तो लेक टीटी का का है जब का सबसे बड़ा संरक्षित उद्यान वुड वफैलो नेशनल पार्क तहां पर है तो वुड वफैलो नेशनल पार्क सबसे बड़े संरक्षित उद्यानों में जबकि वर्ल्ड का फर्स नेशनल पार्क कौन सा है तो ये था येलो इस्टोन नेशनल पार्क तो येलो इस्टोन दुनिया का पहला है भारत का पहला नेशनल पार्क की यदि हम बात करेंगे तो ये था हैली और इसे आजकल कहा जाता है राम गंगा नेशनल पार्क तो राम गंगा नेशनल पार्क को पहले हैली हैली के बाद इसे कहा गया जिम कॉर्बिट और जिम कॉर्बिट के बाद अब राम गंगा नेशनल पार्क के नाम से जहां राम गंगा नदी बहती है इसके बाद राश्ट्री आबदा प्रबंधन प्राधीकरण किस मंत्राले के आधीन काम करता है तो भाई राश्ट्री नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एथर्टी किसके अंतरगत काम करती है होम मिनिश्री और अभी अमिश शाह जी इसके मुखें अमिश शाह जी के नियंतरण में ये काम करती है इसके अलावा NDMA, SDMA, DDMA कैसे काम करता है, क्यों काम करता है 2005 में एक्ट क्या बना, किस एंगल में था, इसकी तयारी रखेगा उजेहन में कब तराजदी हुई, बालासौर घटना क्या हुई, केरल में कब बाढ़ आई, जम्मु कश्मीर की बाढ़ क्या थी, उत्राखंड के दारनात आबदा क्या है इससे रिलेटेड बहुत सारे प्रशन है, जिसे हमने अलग-अलग वीडियोस में कवर किये हैं यूटूब में जाकर उसे जरूर देखेगा, उमीद करता हूँ ये पाँचवा टेस्ट भी आपका बहुत अच्छा गया होगा, छटवे टेस्ट की अगरिम शुपकामनाए, आगे मैं हिस्टी के तिक्षक आपके आगे की बात करेंगे, जैहन जैभार किसी बुक में दिखता है, तो उसको जरूर ध्यान रखें, नोट डाउन कर लें, अब स्टेट्मेंट क्या है, विदेशी राज्य चाहे कितना ही अच्छा क्यों ना हो, स्वदेशी राज्य की तुलना में कभी अच्छा नहीं हो सकता, no matter how good a foreign state may be, it can never be better than the indigenous state, ये बात किस निम्न में से किसने विवेकानंद को आदूनिक राष्ट्रे आंदोलन का अध्यात्मिक पिता की संग्या दिये, मतलब विवेकानंद को किसने spiritual father of the modern national movement बोला है, तो इसका answer है सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी को father of the nation भी कहा था, ठीक है, तो इस ध्यान रखने लाइक बाते हैं, next, which of the following statement is correct regarding 8 August 1942 in Indian history, quit India resolution was adopted by AICC, बतला वो ये पूछ रहा है कि इस particular date में क्या हुआ था, है ना, तो देखो पहला ही option हमें एकदम सही लग रहा है, quit India resolution जो है पास हुआ था, Bombay में AICC की meeting होई थी, ठीक, बाकी, viceroy's executive council was expanded, ये सब नहीं हुआ, 8 August को, congress cabinet resigned in seven provinces, ये भी नहीं हुआ, Crips proposed an Indian Federation, Crips तो हो गया काम खतम, तो obviously इसका answer क्या होगा, A, ठीक है, next is, निमलिकित में से कौन प्राचीन भारतिय धार्मिक गीतों के अंग्रेजी अनुवाद, हैना, Songs from Prison से जुड़ा है, तेको ये जो book हैना, translation है, ये basically, Rig Vedic Hymes का, और ये Songs from Prison जो है, Mohandas Karamchand Gandhi से जुड़े हैं, मतलब, ये basically किताब है, जो की लिखी थी, Mohandas Karamchand Gandhi ने, next, who among the following was associated as the Secretary of Hindu Mahila School, which later came to be known as Bethune Mahila School, द्यान के रखना, Bethune एक British Educationist थे, हैना, और 1849 में, इश्वर चंद्र विद्ध्या सागर को इसका principle या जो भी कहलो, हैना, head बनाया गया था, इश्वर चंद्र विद्ध्या सागर एक social reformer थे, जिन्होंने पूरा जीवन, women education और women empowerment में दिया था, ठीक, अब क्या पूछ रहा है, chronological order of arrival, मतलब क्या भारत में पहले हुआ, ठीक है, तो भारत में पहले क्या हुआ वही, देखो, नगर संस्कृती, हरपा, सबसे पहले, तो four, ये दोनों में से answer होगा, फिर आया क्या, फिर आया Vedic period के दौरान, iron plow, लोहे का हल, मतलब four three, ठीक है, Vedic period, gold coins, अब से बाद में आये, देखो, इंडो-ग्रीक के समय आये gold coins, silver के coin फिर भी हमें थोड़े पहले मिल गए थे, है न, कब से, महाजनपत period में, तो इसका answer क्या होगा, four three one two, ये रहा, four three one two, clear, चलो, we next, in which of the following, उपनिशद, the dialogue between Yama and Nachiketa is found, Yama और Nachiketa, मतलब Yama जो थे, he is the god of death, Nachiketa ने उन पर कई सारे सवाल पूछे थे, death को लेकर, तुर्ण ने जवाब दिये, ये दिया है में कठो उपनिशद में, here, this is given in, कठो उपनिशद, next, हुमायु द्वारा लड़े गए, चार प्रमुगिद्दों का, तिथी अनुसार सही क्राम अंकित करें, तो ये है इसका सही क्राम, दी आंसर है, 1532 देवरा का बैटल, चौसा का बैटल 1539, कन्योज 1540, और सिरहिंद 1555, थोड़ा सा मुश्किल है एक क्वेश्चन, क्योंकि सबके यह याद ऐसे रखना मुश्किल है, ठीके पर कन्योज का अगर याद रख लिया, और सिरहिंद, कन्योज में वो हारा थे, हारे थे, ठीके बैटल अफ चौसा में भी हारे थे, तो अगर ये कर लिया, तो थोड़ा सा इजी हो सकता है, देवरा बहुत पहले हुआ था इनके बीच में, ठीक है, जब कालिंजर की सीज होई थी न, तब यह हुआ था देवरा का युद्ध, ठीक है, इरोश्त उलक कोई इन सब का, मतलब ही वाज़ा, सोशल रिफॉर्मर टाइप ऑफ किंग, ठीक है, नेक्स्ट, इन विच सिटी इड़ फेमस टूम अफ सूफी सेंड सलीम चिस्ती लोकेटेट, जान रखना, सलीम चिस्ती का मगबरा फतेपूर सीकरी में अकबर ने बनवाय जो कि science and tech के questions आपके साथ discuss करेंगे, thank you, hello everyone, welcome to Utkash Classes, बिटा मेरा नाम है Dr. Anmol, और हम बात कर रहे हैं, आज, model paper no. 5 के discussion की, model paper no. 5 के discussion की, जो है आपका science and tech, मतलब unit 7 और unit 9, सीधे प्रारम करते हैं, पहला question, प्रत्वी के गुरुत्वी बल्कि सीमा के बाहर फेके जाने है, तू, पलायन वेक का मान क्या होता है, what is the value of escape velocity for being thrown out of the range of earth gravitation force, जो, आपका कहा चला गया, escape velocity होती है, वो escape velocity हमेशा, एक minimum velocity होती है, एक हमेशा new time मान होता है, जिससे फेकने पर कोई चीज प्रत्वी के गुरुत्वा कर्शन, gravitational force, earth gravitational force से बाहर जाती है, और वापिस प्रत्वी पे कभी नहीं आती, ठीक, और वो new time value होती है, 11.2 km per second, answer is C, C for channel, इससे उपर कुछ भी फेकोगे आप, वो प्रत्वी पे वापिस नीचे नहीं आएगा, लेकिन इससे नीचे फेकोगे तो वापिस जमीन पे आके गिरेगा, अगला प्रत्वी का सबसे पुराना जीव कौन सा है, नील हरी शेवाल, which of the following, which is the oldest organism on earth, blue green algae, fungus, amoeba, yuglina, प्रत्वी का सबसे पुराना कौन है, blue green algae, नील हरी शेवाल, कवक, amoeba, yuglina, बिटा, blue green algae का एक और नाम होता है, syno bacteria, blue green algae का एक नाम क्या होता है, syno bacteria, यह bacteria है, उसमें भी पुराने bacteria हो में से एक है, आरकी bacteria के बाद इसका number आता है, यह कवक जो होता है, फंगस जो होता है, यह होता है, decomposer, अब घटक, यह सबसे पुराना नहीं होता, amoeba, यह भी पुराना नहीं होता, prokretic के अंदर आता है, yuglina, यह, जन्तु और पादब के बीच की कड़ी है, plant और animal के बीच की क्या है, बीच की कड़ी है, link है यह, यह, भाई सब जो है, blue-green algae, यह photosynthesis कर सकते हैं, प्रकास translation कर सकते हैं, यह photosynthesis यह, प्रकास translation कर सकते हैं, और यह इनकी विशेशता है, और इन options के बीच में सबसे पुराना यह ही है, वैसे जो शुरुवात में कोशिगा बनी थी, that call is, उसको कहते है, operator held on model के सबसे कोई सर्वेट, पर यहां पर option नहीं है, तो अपन वालेंगे इसको answer A, A for Agra, हमेशा बोला, बीचा, match, ऐसे ही करना, ABCD करके, तब ही answer बनेगा, हार्मोन, एंजाइम, फॉस्फोलिपिड, पॉलीमर, लाइपेस, टेस्टेस्टेरॉन, लेसिथिन और पॉलिथिन, भाई सब हार्मोन तो है टेस्टेस्टेरॉन, मेल हार्मोन है, जो टेस्टीज या वरशन से इस्तरावित होता है, जो सेकेंडरी सेक्शुल करेक्टर या दोतियक लेंगी कलेक्शन लाता है, ठीक, एंजाइम, एंजाइम है लाइपेस, जो वसा का पाचन करता है, तो टूबर, फॉस्फोलिपिड, लेसिथिन इस अब फॉस्फोलिपिड, तो आंसर हो गया, तीन और बहुलाग, पॉलिमर नहीं चीजों को, लेकिन अगर आपने इसको गोल-गोल घुमा के मिलाने की कोशिश की, वो जो लाइन खीच-खीच के मिलाते हैं ऐसे, कभी आंसर नहीं निकलेगा, पेपर में घवराट इतनी होती है कि नहीं हो पाता, तो हमेशा इस वीदी से मिलाना, निमलिकित में से कि वीचा इसकी कमीन जो बिँमारी उसका नाम है, पॉलिनीउ्राइट ओरुसिस,砜ण ओरुठावी वैवांत === विटामिन है सल्फर पाया जाता है यह भी सही नाम है विटामिन B9 एसकॉर्बिक एसिड ना एसकॉर्बिक एसिड इस विटामिन C तो यही गलत है तो आंसर हो गया D D4 डिल्टा अगला करनाल बंट एक बिमारी है बिटा नजर रखेंगे इस जैसे कोश्चन कभी कभी आते हैं जादा नहीं आते लेकिन यह गेहूं की बिमारी है आपके पास रटने के लावा कोई फरक नहीं पड़ता इनसे बंट माने की बो कंसीरा नेक्टर फॉर डियाबेटिक पेशेंट्स बिटा ध्यान से जामुन यह डियाबेटिक कंट्रोल करने काम में आते हैं मैंगो अम्रूद यह दोनों तो वैसे भी खाना मना रहते हैं क्योंकि हाई शुगर होती है इनमें तो आंसर है जामुन इसके बीजों को सुखा आगे पाउडर बना की उसकरते इवन जामुन भी खाये जाते हैं अगला शार का पूरा नाम था शार का पुराना नाम था दा ओल्ड नेम ऑफ शार वाज दा ओल्ड नेम ऑफ शार वाज नमबर एक इंडियान डीप स्पेस नेटवर्क नहीं भाई उत्तरपूर्वी अंतर श्री हरी कोटा रेंज तो सही आंसर होता श्री हरी कोटा रेंज अगर होता तो लेकिन नहीं है तो कोई नहीं से ना मामा से काना मामा अच्छा सतीज दवन अंत्रिक्ष केंद्रिस का आंसर यहां पे लिया जाएगा तो आंसर हो गया डी डी फ़र दिल्ली दूर संचार प्रसार नेतु प्रयोगत उपग्रहों को भू अप्रगामी कक्षा में रखा जाता है इतनी जादा हिंदी कैसे बनेगी एक उपग्रह ऐसी कक्ष प्रसा देशी नाम भू स्थैतिक कक्षा बिल्कुर रखा जाता है दो ही कक्षा हो में रहते हैं संचार उपग्रह या तो भू स्थैतिक में या भू संक्रवनकारी में जियो स्टेशनरी में जियो सिंक्रोनस में असे टेलाइट इसेट वी सच ऑर्बिट वेन एक उपग्रह ऐसी कक्षा में तब होता है जब कक्षा भू तुल्यकाली खोती है बिल्कुल सही दा ऑर्बिट इस जीयो सिंक्रोनस मतलब चौबिस घंटे में चक्कर पूरा होगा वहां पर सत्य बचन है दूसरा कक्षअ व्रत्यकार होती है बिल्कुल रत्यकार होती है कक्षा प्रस्वी के समतल होती हाँ भूमत रहेखा दा औरब्रेट इज इन दा प्लेट ऑफ दा अर्थ एक्वेटर बिल्कुल जीरो डिग्री का एंगल बनाती है बिल्कुल माना कशया बाई सजार तेन सो चैस किलोमेटर की तूंगता पर होती है डा औरबिट इस अपन इसक ऩो नियर उव उट मान लेते हैं कितने किलूमिटे चति किती सहार तो ये डेटा गलत है तो फोर तो फोर कंफर्म गलत है वह यह दो यह दो क्ित्स कि अलॉफ टियूछाब को यह आश्यास पहल है तो इसको जब उपर से नहीं बनते तो इनके option देख लिया करो इसमें सब में दिख रहा है बहुत ध्यान से कि भाई only focus करो किस पर फोर पे अगर फोर सही है तो बाकी option खुलेंगा और फोर गलत हो गया तो सिर्फ एकी option बचता है एफ और आगरा के पर में एक presence of mind बड़े काम में आए आदूनी computer के पिता किसे कहते है वन लाइन कोशन एलन ट्यूरिंग आगे वड़ते हैं विश्व का प्रथम रोबोट निर्मान कंपनी है विश्व की प्रथम रोबोट कंपनी निर्मान कंपनी जॉर्ज सी डेवोल की थी कंपनी का नाम था यूनी मेशन और जो रोबोट बनाया था उसका नाम था यूनी मेट और यूनी मेट एक इंडस्ट्रियल रोबोट था बेसिकली रोबोटिक आम था ये ठीक होंडा ने बनाया था सीमो भाई सब विप्रो का रोबोट निर्मान में कोई नाम नहीं है बड़ा अगला भारस सरकार के किस मंत्रा ले द्वारा क्रतिम विश्व क्रतिम बुद्धी मत्त्य टास्क पोर का गटन किया गया अर्टिवि कॉमर्स एंड इंडस्ट्री ने आर्टिविशल इंटेलिजेंस टास्क फोर्स बनाया है ताकि अपने पूरे वित्ती लेंदेन के उपर नजर रखी जा सके आटोमेशन स्वाचालन को बढ़ावा दिया जा सके वाइफाई को मतलब यहां पर आंसर हो गया बी बीफर इप्रशासन से संबंदि सही विकल का चैन कीजिए समतली संगठन कंप्यूटर पर आधारित उपलब्दी और लक्षन मुखी उप्रुक सभी सिलेक्ट दा करेक्ट ऑप्शन रिलेटेट टू एड्मिस्टेशन ठीक बाइसब ध्यान से अचीवमेंट और गोल्ड औरियंट इनर ऑगनाइजेशन तो आंसर तो यहां पर हो जाता है डीफर डिल्टा आई पीवी फोर इंटरनेट प्रोटोकॉल से संबंदि सही विकल को चुनिए आई पीवी फोर याद रखना बिटा आई पीवी फोर में जो डिवीजन होता है वो डॉट से होता है इसमें टोटल मि जाएगा सेट में 255 जाएगा इससे उपर जाने वाला है नहीं ठीक देख लेते हैं 1980 में विक्सित सबस्यादा उप्योंग होने वाला इंटरनेट प्रोटोकॉल डवलट डवलट डवलब डिन दा इयर 1980 इस दा मोस्ट यूज इंटरनेट प्रोटोकॉल बिल्कुल सही सब्सक्राइब के द्वारा सेपरेट होता है और आए पीवी 6 में अल्फा नुमरिकल होते हैं मतलब ए बीसी दीजिट एचे अल्फावेट होते हैं और जीरो से नौ तक के नुमरिकल होते हैं तो यहां पर आंसर हो गया डीफ और डिल्टा निम्लिक में देकॉन हाइक मेसे सब्सक्राइब बंद हो चुका है लेकिन इसके संस्तापक कौन थे कैविन भारती मित्तल लिक लाइडर इंटरनेट के विचार देने वालों में से एक यह रेड़ आउप मैं इनने दिया भाई साब लिंक दिन अजीम प्रेम जी अपने भारत के महांतम विक्तियों में से एक विपरो वाले हैं लेकिन यहाँ पर केविन भारती मित्तल किसके संसापक थे हाइक के और हाइक क्या था एक हाइक था सोशल नेटवर्किंग साइड जो बंद हो चुका है अगला निमलिकित में से जी टू जी का उधारन है फास्टेक बिलकुल मैं फास्टेक का जो पैसा देता हूं वो सरकार को देता हूं और मैं सिटीजन हूं और वो गॉर्मेंटे लिने वाली उमंग उमंग तरह तरह देता है यूनिफाइड मोबाइल एप्लिकेशन फॉर नियू एज गवर्नेंस बिल्कुल साब ये भी एक जी टू सी है जिसमें हमको सभी सुधाय प्राप्त होती है अपने प्रमान पत्र बनवाने से लेकर शिकायद दर्श करने तक इप्रसेवा इतरस सेवा यह भी जी टूसी में आती है तो आंजर हो जाता है डी टी फॉर ओर उप्रोस सभी किस नेटवर्क दाला देश Lance नई दिल्ली को राज के सभी राज्यों की राज़ादानी एवं जिला मुख्य motivation इससे जोड़ लाग रहा है निकनेट नेशनल इन्फरमेटिक सेंटर नेटवर्क यह यह जो नेट है यह यह तो होता है एजुकेशन रिसर्च नेटवर्क तो यह तो आप्शन नहीं है आंसर है नाइसी निकनेट 1987 का सीन है बिटा ध्यान से देखे जिसके दिसकेशन कर रहा है उसी मॉडल पेपर के बारे में यहां पर द्वता रखा गया है कि मॉडल पेपर की बुकलेट अविलेबल है जो आपके खुद के आखरी टाइम के जो रिवीजन है उसको स्पीर बढ़ाने के लिए काम में आएगी आखरी रिवीजन में आपको जो अंति आपको जानकारी चाहिए तो हमारे 24-7 ऑनलाइन नंबर है यह बुकलेट केवल 60 रुबे कीमत के लिए अविलेबल कीमत पर अविलेबल है आपको तो आज ही अपनी तयारी को बहुत ही जाद अत्तीव रगती दे आज के लिए यूनिट 709 के डिसकेशन में पेपर नंबर 5 क के लिए इतना ही मैं आमंत्रित करना चाहूंगा अर्थिशास रिया एकनॉमिक्स के हमारे विशे विशे शग्य एक्सपर्ट फेकल्टी को तब तक के लिए मेरी तरफ से जैहिंद धन्यवाद सर बात की जाए मॉडल पेपर 5 में एकनॉमिक्स पोर्शन की तो एकनॉमिक्स बात की जाए पहली पंचवर्शी उजना से तो 51 से 56 पहली पंचवर्शी उजना हैराड डोमर मॉडल पर हैराड डोमर मॉडल पर दूसरी पंचवर्शी उजना जो था है 1956 से और 61 तक महाल नोविस मॉडल पर और बात की जाए 61 से 66 के लिए थाइव फाइव यह प्लांड जो लॉंच की यह थाइव इन पर सेंडी चक्रवर्थी मॉडल और इसी को अगर दूसरी बात की जाए तो इसे ही गाडगिल कि नाम से जल्गिल के नाम से जल्गिल मौडल के नाम जल्गिल गाने का और यह पहली पंछो पर Timmy में चाइना साथ योण और इनके कार्ण यह पंचवर्शियोजना लगबग असफल की मानी जाती है यहां पर एंसर आपके हिसाब से गाडगिल का किया वह जो सब्सक्राइब पर इसिसरे पंचवर्शियोजना में आपको से एंसर अगली बात किजाए अगले क्योशन के ओर चलते हैं ।, RBI कि इसे तापना किस आयोग किनाई की नामस जानते है इस कमिशन की रिकमेंडेटेशन पर A.P. 1935 में केंधरी बैंक की रूप में एक हिल टन तर्य यंग थे रोयल कमीशन या साही आयो के इसलिए से इस कमीशन का नाम हिल्टन यंग कमीशन के नाम से रहता है तो अप्रेल 1935 में आर बीए की स्थापना एक केंद्री बैंक भारत केंद्री बैंक के रूप में की गई थी अगले क्यों चलते और अगला कुशन आपके करेंड अ आवार्ड जीता है विच मनिश्ट्य हैस वॉन द बेस्ट इंगेजमेंट ओर फॉर पर्शेजमेंट थूजी इंपर्टल जी एंपर्टल जो ओनलाइन पोर्टल की बात कि जिए जिम पोर्टल से किस मंत्रा ले नहीं यह वर्ट जिता हुआ हुआ को मंत्राले है आपके इं एंगेजमेंट का अवाड दे रोत करते हैं आगले कुषिशन की जनमदिन पर मना जाता है किसके जनम दिन पर बात की जाए तो बात की गई की विधान चंद्र राय जो प्रसिद वेग्यानी के चिकित्सक है इनके जन्म दिन के अवसर पर 74 को देखें के दियान से 74 कुश्चन में आपके दिया है राश्टी चिकित्सक दिवस भारत के प्रसिद चिकित्सक की बात की जिए जो पाशिव मंगल के दूसरे मुख्यमंत्री पर यह तक शीज़ दिवस मनाए जैता है यहाँ विशव तीरंजाज जी युवाज चैंपियंशिप 2013 में जूनियर मिस्रिट टीम कंपाउंड का स्वर्ण पदक किस जोडी ने जीता है जिसमें प्रियांत और अवनीत कौर तरुण दीब और दीपका कुमारी अतानुदास और डोला बनर जी तरुण दीब और अवनीत कौर यह अलग-अलग सारे लोगों के नाम दिये गे हैं यह अगर क्विशन की बात करें तो प्रियांस और अवनीत कौर ने अभी विश्व तिरंजदा जी युवा चैंपियंशिप 2023 कव यह इसराइल के खिलाडियों को रहा करके और जूनियर मिस्रिट टीम कंपाउंड का यहां स्वर्ण पदक जीता हुआ है तो बात कि जाए कि प् कंपाई में अफसी की तरफ से खेलते मंबई सी के खेलने वाले लाले शांड को यहे वोड प्रदान किया गया मेल में प्यम्चरों की खिलाडी है इने मूंबईAFC की त利 pumping आप तरहरोंबब प्लियर इवार्ड पुरुस्ड प्लियर फुटवॉल क दूजे कुए है फुटवॉल ये व५ड़ प्रतान किया जयता है सबसे कम सांथिपोंच देश की गई है यह चश्चित नमदा कला संबंद की सराजिग्या का इंग समिस नमदा आर्ट एक जिएड तो विच इश्ट्ट और और यृ कि नम्दा नम्दा आर्ट की बात कि जाता है तो यहां पर जम्मू कस्मीर में यह विशेश प्रकार का नम्दा कला नम्दा आर्ट यहां पर गलीचों के लिए कर्दमा से संबदित रहां भारत में से उख फ़ल में से अभी आभी रोकेट गर Κर्के और अमेरिका के का गया कि समंदर में गिर गर के उसको समात किया गया है इसका प्रोजेक्ट डिरेक्टर किसे बनाया गया था तो एस सोमिनाथ के के सीवान और पी वीराम थुवेल इन में से कोई नहीं तो पी वीराम थुवेल को इसका प्रोजेक्ट बताया गया कि इसका प्रोजेक्ट डिरे चैलेंच बंगलोर या गुजराट टाइटेंस तो बात की जाए इंडियन प्रीमेर लिग की सबसे महलिवान जो है फ्रेंचाइजी की बात की जाए तो चिन्नई इसमें अभी अभी आया है कि अगले भी चैन्नई इसमें परलिग का जो केप्टन है वह धोनी को ही बना करके र स्पोर्ट से करेंट से एक और क्यूशन आपके सामने तो इंडिया ने साउथ एसिन फुटवाल फेडरेशन चैंबियल्सिप 2023 का टाइटल भारत ने जीत लिया है अगले क्यूशन के और चलते हैं अगले क्यूशन तो सैथ केवल टेलिवेजन के सम्मंद में हैं केवल प्रसारण अनिवार की बात की जा तो पूछा गया किसके फ्री टू अर्थ फ्री टू एयर फ्री टू सी या इन में से कोई नहीं किनका प्रसारण अनिवार किया गया है तो अभी बात की गए कि ऐसे चैनल जो फ्री टू एयर है इनका प्रसारण अनिवार कर दिया गया है को प्रशाण करने की अनिवारता सरकार ने निर्धारित कर दी है तो यह बॉडल पेपर 5 के आपके सारी कुशन है इनको आप सौल करिए पहले पेपर में लगाई पेपर जो आपने खरीदे हैं उन पेपर को सारी अच्छे तरह से कवर करें कवर करने के साथ साथ करेंट अफर इसके लिए सुपकामने धन्यवाद